और दोनों भी सुधी दिला कर तुमारे शुद मन को भारता हूँ कि तुम उन बातों को जो पवित्र भावश्वक्ताओं ने पहले से कही है और प्रभू और उधार करता की उस आग्या को स्मरन करो जो तुमारे प्रेरितों के द्वारा दी गई थी और ये पहले जान लो कि अंतिम दिनों में हसी ठठा करने वाले आएंगे जो अपनी ही अविल्टाशाओं के अनुसार चलेंगे और कहेंगे उसके आने की प्रतिग्या कहा गई क्योंकि जब से बाप दादे सो गए है सब कुछ वैसा ही है जैसा स्रिस्टिक के आरंग से था वे तो जान बूच कर ये भूल गए कि परश्व के वचन के द्वारा से अकाश प्राचिन काल से वर्तमान है और प्रिथ्वी भी जल में से बनी और जल में सिर है इनी के द्वारा उस यूग का जगत जल में डूब कर नाश हो गया और वर्तमान काल के अकाश और प्रिथ्वी उसी वचन के द्वारा इसलिए रखे हैं कि जाए जाए और वो भक्तिहीन मनुश्यों के न्याएं और नाश होने के दिन तक ऐसे ही रखे रहेंगे हे प्रियों यह बात तुमसे छिपी ना रहे कि प्रभू के यहाँ एक दिन हजार वर्ष के बराबर है और हजार वर्ष एक दिन के बराबर है प्रभू अपनी प्रतिग्या के प्रतिजाओ आगे आखरी तक पड़ो मृती फेप्रियों यह बात तुमसे छिपी ना रहे कि प्रभू के यहाँ एक दिन हजार वर्ष के बराबर है और हजार वर्ष एक दिन के बराबर है प्रभू अपने प्रतिग्या के विशे में देर नहीं करता जैसी देर कुछ लोग समझते हैं पर तुम्हारे विशे में धीरज धरता है और नहीं चाहता की कोई नश्ठ हो वर्ष यह की सब को मन फिराओ का आवश्र मिले परंतु प्रभू का दिन चोर के समान आ जाएगा उस दिन आकाश बड़ी हराहट के सब्द से जाता रहेगा और तत तो बहुत ही तब तो होकर पिखल जाएंगे और प्रिथ्वी और उस पर के काम जल जाएंगे आखरी तक आखरी तक जबकि ये सब वस्तुए इस रिती से पिखलने वाली है तो तुम्हें पवित्र चाल चलन और भक्ती में कैसे मनुस्थ होना चाहिए और परमेश्वर के उस दिन की बाट किस रिती से जो होना चाहिए और उसके जल्द आने के लिए कैसा यतन करना चाहिए जिसके कारण आकास आग से पिहल जाएंगे और आकास के गण बहुत इत्तप्त होकर गल जाएंगे पर उसकी प्रतिग्या के अनुसार हम एक नए आकाश और नए प्रिथ्वी की आस देखते हैं जिनमें धर्मिक्ता वास करेगी इसलिए हे प्रियो जबकि तुम इन बातों की आस देखते हो तो यतन करो कि तुम सांती से उसके सामने निश्कलंक और निर्दोष ठहरो और हमारे प्रभु के धिरज को उद्धार समझो जैसा हमारे प्रियभाई पॉलुस ने भी उस ग्यान के अनुसार जो उसे मिला तुम्हे लिखा है वैसे ही उसने अपनी सब पत्रियों में भी इन बातों की चर्चा की है जिन में कुछ बाते ऐसी हैं जिनका समझना कठिन है और अनपढ़ और चंचा लोग उनके अर्थों को भी पवित्र शास्त्र की अन बातों की तरह खीच तान कर अपने ही नाश का कारण बनाते हैं इसलिए हे प्रियो तुम लोग पहले ही से इन बातों को जानकर चौकस रहो ताकि अधर्मियों के भरम में फसकर अपनी इस थीरता को कहीं हाथ से खो न दो पर हमारे प्रभू और उद्धार करता येश्यु मसी के अनुग्रा और पाचान में बढ़ते जाओ उसी की महिमा अब भी हो और युगान युग होती रहे आमीन आमीन तो ब्रभू इन वच्णों के द्वारा आज हमारा माग दर्शन करें बहुत सारे विश्य है इसमें मैं केवल पॉइंट आउट करूंगा इन इन बातों पर दिहान लगाना सबको सबसे पहरी बात यदि मैं बताऊं तो उसके तीसरे पत को पढ़िए तीसरा और चौ पहले जान लो और ये पहले जान लो कि अंतिम दिनों में हजी ठठा करने वाले आएंगे जो अपनी है अभी लाशाओं के अनुसार चलेंगे चार भी और कहेंगे उसके आने के प्रतिग्या कहा गई क्योंकि जब से बाप दादे सो गए है सब कुछ वैसा ही है जैसा स्रिस्टी के आरम से था तो ये पहली बात है इस पर अपना ध्यान लगाएंगे अंतिम दिनों के विशे में एक बात लिख दिया पत्रस ने कि पहले जान लो सबसे पहली बात ये तुम जानो कि अंतिम दिनों में हसी ठठा करने वाले आएंगे और जब जब अंद की बात आएगी अंद की चड़चा होगी इस संसारे के अंद की बात होगी तो बहुत सारे लोग हसी सर्चा करके कहेंगे कि अरे जब अच्छा था वैसी है कहां लिखा है लोग बोलते हैं अंत आएगा बराता नहीं है यह इसके विशे में मजा करेंगे को लो मालूँ आने जाती लोग नहीं उनको तो अंत भी चारों को पते ही नहीं कि अंत भी होने वाला किवल जो क्रिश्चन वार्ड में जिनको थोड़ा बहुत कुछ आइडिया है उन लोग हांती मजा करते दिखाई देंगे आपको ध्यान करो सबसे पहले जान लो अंतीन दिनों में ऐसे मेंटलीटी के लोग होंगे और अपनी अपनी अभिलाशाओं के उससाथ चलेंगे अभी तो जीलो यहां दुनिया में सब कि सब मजाक की बास समझते हैं परेड़ी बास दूसरी बात लिए एक दिन हजार वर्च के बराबर इसके विशह में मैं बहुत बार बताया हूं ये एक दिन हजार वर्ष का जो हिसाब है ये पूरी प्रित्री का इस दुनिया के मानुशिक जगत का जो उम्र है पनुशर के बचन के उसार साथ हजार साल का है ये हम लोग जानते हैं इसके विशह में एक लाइन लिखा है ये इबरानी की पत्री उसका चार अध्या उसके एक पत्र से बढ़ो एक एकजामपल दे के समझाया है पढ़िए इबरानी चार उसका एक से दस तक पढ़ेंगे पहले पहला और दूसरा प्रवेश करने की प्रतिग्या अब तक बाकि है और उसका विश्राम जिसको कहते है वो आया नहीं मैं बार बार बताता हूं आप लोग को सबको पता हैं कि नहीं अब इश्राम का दीन परविश्यार के बचन को साथ महां हजार साल है जो अभी तक आया नहीं है उसके नौर दर्स पत को पढ़ लो बाकी को पूरा पढ़ लेना नौर दर्स पर सो जान लो की परमेशों के लोगों के लिए सब्ध का विश्राम बाकी है इसने उसके विश्राम में प्रवेश किया है उसने भी पर्मेशकी नाई अपने कामों को पूरा करके विश्राम किया है ये सब्त का विश्राम के विश्य में पत्ती एक अद्याय में दो अद्याय में ये बात लिखा है, हम लोग सब जानते हैं, वहां से शुरू हुआ है सब्त का विश्राम, साथवा दिन जिसको परवेश्र का विश्राम का दिन कहा गया, छे दिन उसने काम किया, साथवे दिन और तब यहाँ पर लिग मेंशन किया गी उसने पर्वेशन ने अपने कामों को पूरा करके विश्राम किया वैसे ही उस विश्राम में वो लोग प्रवेश्च करेंगे जिन्हों ने इस प्रित्वी पर के अपने सारे कामों को पूरा किया पर्वेशन ने हमारे लिए इफिसी दो का दस क्योंकि हम उसके बनाएं हुए हैं और मश्री इश्यू में उन भले कामों के लिए सिर्जे गए जिने परमेशन ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया कुछ काम ऐसे है जो परमेशन हमारे करने के लिए पहले से नियुव्ट क्या हुआ है वो काम हमको मालू मना चीह कि परमेशन ने हमको किसले गुलाया, किसने हमको नया बनाया, कौन से हमारी इस प्रित्थी पर के काम के बात नहीं कह रहा हूँ वो स्वरगी राजि के लिए हमारी और सिक किया गया कामों का चच्चा कर रहा है तो आपने अपने कामों को ये अपराथन करने का मरतान मिला है ये अगवाई करने का अलग-अलग सारे को काम भाटा गिया है बोलता है देह में एक ही एंग नहीं है कि सब लोग एक जैसा क्यों प्रचार करें सब के अलग अलग काम है देखो उनके कामों का लिस्ट कहा है रोमी बारा का तीन पत से आगे पढ़ लो काम परमिश्वर के और से ठहाएवे काम क्या क्या है जो इसने एफिसी दो में पॉलूस उसकी ब प्रातों को खितान के लोग अपने नुक्सान का कारण बनाते हैं यहां लिस्ट आउट किया उसने कि क्या क्या काम उसने कलिश्वर के लिए ठहरा है तीन पत से बढ़ो रोमी बारा का तीन से आगे है क्योंकि मैं उस अनुगरे के कारण जो मुझ को मिला है तुम में से हर एक से कहता हूँ कि जैसा समझना चाहिए उससे बढ़कर कोई भी अपने आपको ना समझे पर जैसा परमीशों के हर एक की परिमान के अनुसार विश्वास दिया है वैसे ही सुगुद्धी के साथ अपने को समझे आगे पढ़ते जाओ कि जैसे हमारी एक दे में बहुत से अंग है और सब अंगों का एक ही सा काम नहीं वैसे ही हम जो बहुत है मसी में एक दे होकर आपस में एक दूसरे के अंग है और जबकि उस अनुगर के अनुसार जो हमें दिया गया है हमें भिन भिन बरदान मिले है तो जिसको भवश्वानी का दान मिला है वो विश्वास के परिमान के अनुसार भवश्वानी करे यदि सीवा करने का दान मिला हो तो सीवा में लगा रहे यदि कोई सिखाने वाला हो तो सिखाने में लगा रहे जो अबदेशक हो वो अबदेश देने में लगा रहे दान देने वाला उदारता से दे जो अगवाई करे वो उत्सा से करे जो दया करे वो हर्ष से करे प्रेम निश्क पटो बुराई से ग्रिणा करो भलाई में लगे र ये सब वर्दान पर्मिशन ने अलग-अलग सब को दिये, सब लोग सब काम नहीं कर सकते, किसी को कोई एक वर्दान मिला, तो जो दान देने में लगा रहे हैं, और जो भलाई करे हो, भलाई करने में लगा रहे हैं, हर एक काम को अपना-पना, हर एक व्यक्षिक को अपने-प वर्दान दिया कौन सा काम तुम्हारे ठेहरा है उस काम को पूरा करना है यह कह रहा हूँ तो इसलिए इस विश्या को ध्यान में रखो सब लोग मिलके अप एक दूसरे को इंकरेज करो कि भाई एक अपने आपको जानो कि किस काम के लिए परनुशन ने तुम्हारी निवकी क है दे में दे के हरे कंगों का एक जैसा काम नहीं है सब को अलग अलग उसने ठेहराए कि कोई एक करेगा कोई वो करेगा और सब को अपने काम को पूरा करके विश्राम में प्रविश्राम करना है और विश्राम बोलने से हम लोग सब जानते मिलेनियम जो हजार वर्षी त्याय को फिर से वो वापस आजा हो जारा ग्यारा पत से आगे पुड़ों तो जब की सब वस्वे इस रिजित से पिगल्ले वाली है तो तुम्हे पवित्री चाल्चलन और भक्ती में कैसे मनुश्य होना चाहिए और परमेश्व के उस दिन की बार्ट किस रिती से जो होना चाहिए और उसके चल्द आने के लिए कैसा यतन करना चाहिए जिसके करण आग से पिगल जाएंगे और अकाश के गन बहुत ही तप्त होकर गल जाएंगे पर उसकी प्रतिग्या के अनुसार हम एक नए अकाश और नए पृत्वी की आस देखते हैं जिसमें धार्मिक्ता बास करेंगे परंतु प्रभु का दिन चोर की नाई आ जाएगा उस दिन अकाश बड़ी हरहाट के शब्द से जाता रहेगा ये थर्ड वर्ड वार का मौहल बना हुआ है अभी इसराइल को चारों तरफ से घरने वाले हैं सब और तब ये बैंकर स्थिती पैदा होगी और तब लिखा है कि प्रिथियों और उस पर के सारे काम जड़ जाएगे और तब ग्यारा पर में मेंशन किया जब कि ये सब बात वस्तुएं इस रिती से पिगलने वाली हैं तो तुम्हें पोईतर चाल चलों और भक्ती में कैसे मनुष्य होना चाहिए अपनी अभिलाशाओं को पुरा मत करो अपनी जिम्मेदारियों को पुरा करो जिसको प्रात्ना करने का वर्दान है जिसको प्रात्ना करने का करना आता है ये तू प्रे यदि याकूब चार का सत्रह बड़ों क्या लिखा है याकूब चार का सत्रह बड़ों इसलिए जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए यह पाप है यह मतलब जो कुछ तुम जानते हो यह दी प्राथना करना आता है प्राथना प्राथना जो है भलाई का काम है अपने अपने लिए प्राथना अपने परिवार के लिए प्राथना अपने कलिक्स के लिए जिन से परिशे है अपने जगा के लिए जहां रहते हो जिनके बीच मे रहते हैं उन सब के लिए प्रात्ना करना हम लोग प्रात्ना करना तो जानते हैं हम प्रचार करना जाने मत जाने पर प्रात्ना करना सब को आता है यहां लिखा जो भड़ाई करना जानता है और नहीं करता है वो उसके लिए पाफ है इसलिए इस विश्या को ध्यान में रखना कि ये हमको भक्ती में और चाल चलन में काईसे मनुष होना चीए ऐसे समय में जब कि ये सारी वश्चों इस रिती से पिगलने वाली है और 12 बज़ में काली का दूसरा पत्रश तीन का 12 बढ़ो और परमेशो के उस दिन को परमेश्व के उस सिंकी बार्ट किस नीए से जोना चाहिए कि उसके जल्द आने के लिए कैसा यद्न करना चाहिए प्रभू अपनी प्रतिग्या के विश्य में देर नहीं करता जैसी देर कितने लोग समझते हैं पर तुभारे विश्य में धीरर ज़र्दा है और नहीं चाहता कि कोई नाश हो वरन यह कि सब को मन फिराओ का अफसर मिले मन फिराओ का मतलब यह है कि अभी लाजचाओं से मन हटा कर परशर की इच्छा के अनुसार अपने मनों को सीधा करना और अपनी अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना यह ज़रूरी है आज के समय में लिखता है कि बारपद में परशर को दिन की बात किस रिती सुझोना चाहिए उसके जल्द आने के लिए यदि हम सब अपना मन लगा लेंगे उसके बातों में उसके कामों में तो जल्दी आएगा कई लोग पुझते हैं मेरे से कब तक है उसके नहीं खते रहे होते हैं कब तक हम प्रभू करास्ता देखे दीदी भी ऐसे कुछ पुझ रह थी कितना दिन में ऐागा वह तो आना चाहता है पर हम में से बहुत सारे लोग के काम पुरी नहीं है हमें से बहुतों की तहरी पूरी नहीं है बहुत सारे काम वो देखता है कि यदि आ गया तो बहुत सारे लोग नुक्सान में जाएंगे इसलिए वो डिले करते रहता है वो देर करते रहता है धीरत धरता है नहीं चाहता है कि कोई नाश हो उसके आने के समय में यदि आज बुगा जाए तो हमारी तयारी पूरी है कि अपने आप से पूछो अपने आपको आंसर दो और तब तेरा पन में क्या पर उसकी प्रतिग्या के अनुसार हम एक नए अकाश और नई पृत्वी के आस देखते हैं जिसमें धार्मिक्ता बास करेगी ये नए आखाश और नए प्रिथि में एंट्री कित की होगी? धार्मिक्ता की होगी धार्मिक्ता की विशे में इस्वने शुरू में कहा था मतिछे के तैसिस में लिखा है क्या लिखा? मतिछे का तैसिस इसलिए पहले तुम उसके राज और धर्म की खोच करो तो ये सब वेस्ट वे भी तुमें मिल जाएगी ये लिगा है कि पहले तुम उसके राज और धर्म धर्म नहीं है वो धर्मिक्ता है तो धर्म और उसके राज या और धर्मिक्ता की खोच करनी की है हम लोग अभी भी हो सकता है कि धर्मिक्ता की विश्य में उसके लिए इंग्लीश में वर्ड है राइचेस्निस Right doing person righteous कहलाता है धर्मिक कहलाता है इन सब बातों को ठिक ठिक समझो और समझाओ एक दुसरे को सुलापत ने पालस की पत्रियों को फिशे में पत्रस ने लिग दिया एक बात क्या लिगा दूसरा पत्रस तीन का सोला वैसे ही उसने अपनी सब पत्रियों में भी इन बातों की चर्चा की है जिन में कितनी बाते ऐसी है जिनका समझना कठीन है और अनपड और चंचल लोग उनके अर्थों को भी पवित्र शास्त्रे की और और बातों की नाई खीच तान कर अपने ही नाश का कारण बनाते हैं को लोग भी नाश का कारण बनाते हैं पोई शास्त्रे की बातों को अनपड और चंचल लोग अनपड बुलने से कौन जिनों ने जो पढ़े लिकेत हैं पर परविश्यर के वचन को पढ़ती नहीं अनपड उनको बलता है चंचल बुलने से जो जिनका विश्वास हिस्थी न हर नए दिन में एक नया चीज़ में माया होते रहते हैं चंचल बलने से छोटे बच्चे लोग चंचल होते हैं उनको शांती ते से बैठा को एक जबबे और पार बातों के नहीं खीच तार कर अपने नाश का कारण बनाते हैं यह एक एक्जाम्पल देना चाहते हूं, यहां पर कि पॉलूस की एक बात ऐसी है, जिसको कई बार नहीं समझ के आने का खिस्तान होता है, पढ़िए, पहला कुरंथी तीन का नौ और दस पुड़ों, क्योंकि हम परमेशा के सहकर्मी हैं, तुम परमेशा की खेती और परमेशा की रचना हो, मैं भी रीड इन इंग्लिज रंजू, ए राजू, फोन कर, आप्यू, परमेशा की खेती है, बार नहीं आप्योंकि ऐखेती है, राच्छना को बिल्दिंग बोलता है और तब आगी कहले हैं नौग पत में अधस पत में 10th पत में 10th पत According to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation and another builds on it. PO WAS क्या बोल रहे? As a master builder. Master builder किसको बोलता हमानु है? परमेशा के उस अनुगरित के अनुसार जो मुझे दिया गया मैंने बुद्धी मान राजमिस्त्री की नाई ने उडाली और राजमिस्त्री बोल रहता है राजमिस्त्री वर्ड यूज़ किया हिंदी में मास्टर बिल्डर के लिए हिंदी में वर्ड आया है राजमिस्त्री राजमिस्त्री बोलने से जो जो बिल्डिंग बनाता है बिल्डिंग बनाने वाले के हाथ में एक चीज़ रहता है यू सी आमोस साथ अध्या है लोग ध्यान रखो, क्या लिगा है, आमोज साथ का साथ, उसने मुझे यह भी दिखाया, मैंने देखा कि प्रभु साहूल लगा कर बनाई हूई किसी भीद पर खड़ा है, और उसके हाथ में साहूल है, यह जो प्रभु है, यह साहूल लगा कर किसी भीद के, किसी कंस्रक्शन के बगल में खड़ा है, यह विजन है, कब कम अलूं है, end time का, वो आएगा तो साहूल लगाएगा याद रखना, साहूल बलने से, what is in English, Ranju? प्लम लाइन. चैसी से देखा जाता है, कि घर ठीक बन रहा है कि नहीं बन रहा है, यह जी कहल प्लम लाइन के भीतर नहीं हो का, तो घर गिर जाता है, या बाद में क्रेक हो जाता है. आज चर्चेज में क्रेक क्यों हो रहा है क्यों डिस्प्यूट है क्योंकि फ्लम लाइन के बाहर है सारे सारे कंसर्चन फ्लम लाइन से बाहर है अपने अपने विशह में ध्यान करो कि परमेशर के वचन के अनुसार जिस दिन वो आएगा वो चेक करेगा कि कौन किस जगह पर ह तुम सीधे हो इसके वचन के अनुसार नहीं हो तो दिन बहुत मुश्खिल होगा एंट्री नहीं होगी राचेस राचेस राइट राइट डूइंग परसन विल उनली एंटर इन दर न्यू क्रेशन नए प्रिथ्थि और नए आकास में वही जाएगा जो भले काम करने के आद पढलो ग्यारा और बारा पढलो ग्यारा बारा थेरा तो तो जब क Banks ल वे सुर्इब वार्ब्षंटु से पिघंलने वाली है तो तुम्हें पवित्र चाल चलन और भ्रक्ति में कैसे मनेश्चव होना चाहिए और परमीश्वा के उस दिन की बाढ़ किस रिती से जो हना तैरी रखना चाहिए कैसा तुम्हारा चाल चलन कैसा भक्ती होना चाहिए क्या लिका आगे इस रिती से जो होना चाहिए और उसके जल्द आने के लिए कैसा यत्न करना चाहिए जिसके कारण आकाश आग से पिगल जाएंगे और आकाश के करण बहुत ही तब्त होकर गल जाएंगे पर उसकी प्रतिक्या कैनु साथ ठीके ठीके पढ़ो एक नए आकाश हम एक नए आकाश और नई प्रित्वी की आस देखते हैं जिसमें धार्मिक्ता बास करेगी इसलिए हेब्रियो जबकि तुम इन बातों की आस देखते हो तो यतन करो कि तुम शांती से उसके सामने निश्कलंग और निर्दोश ठैरो और हमारे प्रभु सायता करें कि आज इन गंबी रुश्यों उपर दीदी अक्सर फोन करती है निउस देखते रहती है और उसके बाद उसको फोन करती ही कि इसरायल का ऐसा हो रहा है इसरायल का वैसा यह सब इन टाइम का साइन है हम लोग सब जानते है अच्छे से यह यूद्ध है यह वो अन्थ होने का यह अकास और प्रिस्वी जल जाएंगे उसकी तियारी हो रही है वो सब देखो और अब खुट को तियार करो सब लोग एक दूसरे को समझाओ चिताओ बताओ कि बहुत जल्द वो दिन आने वाला है जब एंड आएगा और एंड आएगा तो सबसे पहले तो प्लम लाइन लगाएगा कौन उसके नए प्रिति और नए अकास में एंटर करेंगा नहीं करेंगा इस विश्य में एक वर्फिस से चवदा पत पर लो है प्रियो जबकि तुम इन बातों के आज देखते हो जब हमको आश्या है कि हम एंटर करेंगे तो क्या लिगा है यत न करो ये इंग्लीज में ब ये इस बात को याद रखो सब लोग और एक दूसरे को सिखाओ चीता हो एक दूसरे को समझाओ कि देखो भई उसके सामने शांती से उसके सामने निश्ट कलंग निदो ठेरो उस दिन लोग जब वो आएगा तो आज शांत हो जाएंगे दिस्टा हो जाएंगे मेंटली होंगे एक जन उठाली जाएगा का मदलन वेक चुड़ जाएगा पति रहे है गया पती चलागया इपत्नी रहे गया बच्चे चलागया माबब रहर रहा है माबाब चले गह i Match घे रहा है ऐसा हो सकता है इस इस it is पॉसिबल एक नहीं मुवी आई है जरूर देखना लेफ्ट बिहाइंड देख लेना यह वह सकता है देख लिए होगे किसी ने देखा हूं मुवी लेफ्ट बिहाइंड करके अभी यूटुब में अवलेबल है अवाँट बिहाइंड करके एक नहीं मुवी आई है लिफ्ट बिहाइंड यूट बाद नेखना चीए जरूर देखो और त्यारी करो किसी ने दिखा है बहुत इंटरस्टिंग देखना जरूर उसका तो अगर जाना है तो उसका तो गड़ा कटाना है जो छुट जाएगा वो बहुत कटीन परिस्तितों में एंटर करेगा और उस समय लिखा है कि जैसे जैसे समस्या बहुत दे जाता था तो प्रकाशित वाकें लिखा है इतना होने पर भी लोगोंने मन नहीं फिरा है और हाड़ बजाएंगे लोग तकलिप बढ़ते जाएगा तो बोलेंगे कहां गया इस्चवर कहां हो प्रेमी परविशर अभी भी लोग बोलते हैं यह ऐसा प्रेम करने वाला परविशर सजा कैसे देगा ऐसे क्रिश्चन लोग कोस्चन मैं देखा हूं पुछते हैं लोग कि प्रेम करने वाला परमिशर इतना विनाशक नहीं हो सकता ऐसा वो लोग का कलपना है और जब विनाश आएगा तब लोग और हाड हो जाएंगे और उनके रिदे कठोर हो जाएंगे लिखा है कि इतना होने पर भी लोगोंने मन नी फिरा है प्रकाशित वाके में बार-बार ये लाइन दिखाई देगी इसलिए छुट जाने कर नहीं पहले राउन में जाने की तिहरी करो छुट जाएगा वो फसेगा बहुत कठीन परिस्तीते होंगे ठीक है उतके विशह में दानियल बारा का एक दो तीन पढ़ लो ज़रा एक बार याद दिला तो मैं क्या लिखा है दानियल बारा उचका एक दो तीन ये बहुत जल देखने को मिलेगा मुकायल नाम बड़ा प्रधान जो तेरे जाति भाईयों का पक्च करने को खड़ा रहता है हमेशा ये जाति भाईयों बले से इद्रैली lingu का पक्च करने को हमेशा खड़ा रहने वाला जो मुकायल वो आएगा और क्या होगा आगे तब ऐसे संकट का समय होगा जैसा किसी की जाती के उत्पन होने के समय से लेकर अब तक कभी ना होगा पर अगे परतु उस समय तेरे लोगों में से चितनों के नाम परमिश्य की पुस्तक में लिखे हुए हैं वे बच निकलेंगे इसको वर याद रखना कौन बच निकलेगा जिनके नाम परमिश्य की पुस्तक में लिखे हुए हैं परमश्र कि पुष्टक में नाम लिखता कोने और कैसे लिखता है सब बताया हूं मैं सब याद करो और एक दूसरे को याद दिलाओ समझाओ कि हमारा नाम उसके पुष्टक में होना चीए ये इज़ए दुनिया में किसी भी किताब में हो कैसा भी चाहित में हमारा नाम हो वो नहीं बचाएगा हमारा बचना परश्यर की बुस्तेक में नाम हमारा होना चाहिए तब ही बचेंगे तो प्रभु सबकी साहता करें इस विश्यों को इन दिनों में खासकर ठीक से ध्यान करो सब लोग इस पर मन लगाओ और किसी भी विश्य में डाउट होगा तो मुझको जरूर कॉल करना ओके? So God bless you all Thank you very much और आज दिदी प्रात्ना करेगी अंतीम सबस्क्रावड करें इस तुम्हार दिनों देखते दिये छो सब्तिके बड़का था तुमार बागको तुमार बागको मुधूत्यों मिष्टी से बागको अमना शुन्ते पाच्या खुन आमारा दे रिदायर जे हिच्छा पीचा तोमार बाक्क को सोनार जन्णों, शेता के अमादे ब्लादर के तुमी ठीक करेचो, तोमार थे भियतेरे तृष्णा आठे, ये अमारा शूद्डेबाथ्ची, शेता के तोमार कोरूना ओ धामार, ध्हाङे जए, अमरा चिरोकृतोग अअएड़्ड़ड़तेक भायबुन बोत्ते होस्त्यों पिरियो जंद जो न्यासकन। दयामाय तुमी जोखन आस वैं आमांद देर के आमार ह्योता आ करें वडल हाय। कि आमारे समयने कैसा कि बहुद शप्तिकंप मठाक्या आसे सब्सक्राइब सबीए तब्सक्राइब है कि आदेन की समयन कमारी कि था झता की समयना ए जे उरी पुर्णा आचे, ताके तुमी दिये चो आमादेर अत्म उत्तम शिख्खा पवार जन्न दायमाँ, ए इस शिख्खा कोधा है पवाजाई पिता है, इन्तु ए शक्ता है दिने जनाम रापेख्खा कोते था कि एभाउ तुमी आमादेर इच्छा पुर्णा पुर जला 67-ắc का थी के पासे मुड़ा हम से अली जन्या ज शुर्णा से यॽर्णा है, अलीज जन्या पहसले कि ए शुर्णा प्रहे दिया सब्स्ता हैं, इमनेःग ये वी execut दिमेंस दिंजे ए अनदेर बथाई अमलादेश आगे शेष दिन पुझनता हुष्त पुझनता जना मना विशशले खेकितमा पात्तु आपकु एक पुदे पात्तना जिशन नहां चाहिलाँ. Amen. So God bless you all and pray continuously for me. अपनी प्रात्नाओं में हमेशा याद रखना वही तबियत अभी मौसम चेंज होने वाला थोड़ा गोल माल चल रहा है. मामा यहिचकल 37 का थोड़ा एक बार कर रही होगा तो यहिचकल 37 बताईएगा. Next time. 37 बताईएगा. Okay. I will tell you. Maybe next class में मुझको याद दिलाना. Yes. 31 बताईएगा. 31 बताईएगा. No, no. यहिचकल 37. यहिचकल क्या हुआ? About dry bones. English में क्या हुआ? यहिचकल 37. Okay. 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 Bye. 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 Shalom, Mama. Bye. Shalom, Mama. Shalom. Shalom, Shalom. Shalom. Shalom, Shalom. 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 ì